शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।
पिछले दिनों मनपा सदन में स्थगन प्रस्ताव पर चर्चा के उपरांत महापौर संदीप जोशी ने आधा दर्जन मुद्दों पर आयुक्त तुकाराम मुंडे को 6 जुलाई तक स्पष्टीकरण देने के निर्देश दिए हैं। आयुक्त स्पष्टीकरण देते हैं या नहीं, इस पर सदस्यों की निगाहें अब टिकी हुई हैं। अब तक की परिस्थिति से यह आसार नजर आ रहे हैं कि मनपा आयुक्त सत्ता पक्ष को तवज्जो नहीं देने वाले। अगर आयुक्त ने सत्ता पक्ष को दरकिनार किया तो सत्ता पक्ष के लिए 10 जुलाई को होने वाली स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के संचालक मंडल की बैठक बेहतर अवसर होगी। तब आयुक्त को सत्ता पक्ष से जुड़े संचालक आड़े हाथों लेने से पीछे नहीं हटेंगे। परिणाम स्वरूप सत्ता पक्ष और प्रशासन के बीच जारी खींचतान का दौर फिलहाल थमता नजर नहीं आ रहा है। उल्लेखनीय है कि कोविड 19 के संक्रमण की वजह से मार्च महीने की आम सभा रद्द कर दी गई। अप्रैल और मई में सभा आयोजित नहीं की गई। जून महीने में सभा आयोजित करने के लिए सत्ता पक्ष को काफी मशक्कत करनी पड़ी। आयुक्त ने सभा रद्द कर दी। बाद में मामला राज्य सरकार के पास पहुंचा। उसके बाद मनपा की आम सभा आयोजित हुई। कांग्रेस पार्षद नितिन साटोने के स्थगन प्रस्ताव पर चर्चा में भाजपा सहित अन्य दलों के अट्ठावन पार्षदों ने हिस्सा लिया। चार दिनों तक मैराथन चर्चा हुई, जो इतिहास भी बन गया। अंत में महापौर ने आयुक्त को आधा दर्जन से अधिक मामलों में स्पष्टीकरण देने के निर्देश दिए। अतिरिक्त स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर प्रवीण गंटावार व चिकित्सा अधिकारी शीलू गंटावार पर सदस्यों ने कई आरोप लगाए। महापौर ने उन्हें निलंबित करने के निर्देश दिए। संबंधित आदेश को आयुक्त ने अब तक नहीं माना। इस बीच आय से अधिक संपत्ति के मामले में एसीबी ने गंटावार पर मामला दर्ज किया, फिर भी गंटावार दंपति पर आंच नहीं आई। इससे ही साफ होता है कि आयुक्त महापौर की रूलिंग को तवज्जो देने के मूड में फिलहाल दिख नहीं रही है। इससे थम नहीं रहा है मनपा में जारी संघर्ष। सदन में दिए गए महापौर के निर्देशों का अब तक नहीं हुआ है पालन। कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मिरे, INBCN News, nagpur.